आज हम एक रोचक प्रसंग पर <clears throat> विचार करेंगे और वह रोचक होने के साथ-साथ शिक्षाप्रद भी हमारे लिए है। यह विषय है कि आखिर गणेश जी ने अपना वाहन सबसे छोटा, लगभग सबसे छोटा जीव मूषक यानी कि चूहे को क्यों चुना। अगर हम गहराई तक जाकर इस पर विचार करें, इसका विश्लेषण करें, एनालिसिस करें, तो हमें बहुत ही अच्छी बात समझने को मिलेगी। एक शिक्षाप्रद बात हमें समझने को मिलेगी और वह जो बात है वह यह है कि आप अच्छे से जानते हैं कि चूहे का स्वभाव वस्तुओं को, चीजों को कुतरने का होता है। चाहे वह वस्तु नई हो, चाहे वह वस्तु पुरानी हो, चूहा उसे कुतरता है। जबकि दूसरे जो पशु पक्षी है वो वस्तुओं को कुतरते नहीं, बल्कि अपने उपयोग की वस्तुओं को वे खाते। चूहा कभी भी इस संबंध में विचार नहीं करता है, नहीं सोचता है कि मुझे किसी वस्तु को खाना चाहिए, कुतरना नहीं चाहिए। और मैं यदि कुतर रहा हूँ कोई वस्तु, जैसे आपके रसोई का या अन्य कमरे का दरवाज़ा लकड़ी का कुतर दिया, आपने एलमीरा नए कपड़ों की खोल रखी थी, चूहा अनजाने में अंदर घुस गया और दूसरे दिन मालूम पड़ा कि चूहे ने नए कपड़े ही कुतर दिए। आपकी पुस्तकें रखी हुई थी और मालूम पड़ा थोड़े दिन बाद में कि चूहे ने पुस्तकों को कुतर दिया। तो ये जो कुतरना है किसी भी वस्तु को, चाहे वह नई हो पुरानी हो, यह एक अच्छे रूप में नहीं ली जाती है।
तो हमें यह देखना है कि आखिर जब ऐसी नेचर चूहे की रही तो गणेश जी ने उसे अपना वाहन क्यों बनाया? क्योंकि श्री गणेश जी जानते थे कि ऐसे लोग जो चूहे के स्वभाव वाले होते हैं, वे लोग केवल दूसरों के साथ में कुतर्क करते हैं, दूसरों में बुराइयां खोजते हैं और बनते काम बिगाड़ देते हैं, कोई भी काम बनने नहीं देते हैं। उन्होंने चूहे को अपनी सवारी बनाकर उसके ऊपर बैठकर, यानी कि अपना भार देकर उसकी तमाम ये जो बुराइयां है उसको दबाया। यदि हम इस रूप की, जहां चूहे के वाहन पर श्री गणेश जी विराजमान हैं, हम इस रूप की यदि पूजा अर्चना श्री गणेश जी की करते हैं तो हमें यह शिक्षा मिलेगी कि चूहा यह हमें शिक्षा देने जा रहा है कि आप लोगों की बुराइयां, लोगों में कमियां, लोगों के साथ कुतर्क करना यह छोड़ दीजिएगा। आप अपने बल, यानी जो उनके ऊपर भार श्री गणेश जी का है, बल, बुद्धि, ज्ञान से काम कीजिएगा। यदि आपको बुराइयां देखनी ही है, अगर अपने अपने कुतर्क किसी से करना है तो आप किसी दूसरे के अंदर बुराइयां ना देखें, बल्कि आप अपने स्वयं में झांक कर देखें कि मुझ में क्या बुराइयां है। अगर कुतर्क ही करना है तो अपने दिमाग में उपजे हुए अन्यथा जो विचार है, जो नकारात्मक सोच है, उसके साथ कुतर्क करे, तर्क करे और फिर ये सोचे कि मैं जो कर रहा हूं वह सही है या नहीं है। तो यदि हम अपनी खुद की कमियों को, अपने खुद की बुराइयों को देखेंगे, स्टडी करेंगे, तो शायद हो सकता है कि जो हमारे पास में बुद्धि है, बल है, विवेक है, वह काम करने लग जाएगा और हमारे बनते काम बन, बिगड़ते काम बनते नहीं, बिगड़ते काम बनने लग जाएंगे और हम सफलता की सीढ़ी प्राप्त कर सकते हैं। तो श्री गणेश जी महाराज ने यही कारण रहा होगा रही, क्योंकि अब हम तो उस समय उस काल में जाकर उनसे तो पूछ नहीं सकते। यही कारण रहा होगा कि चूहे की ऐसी प्रकृति और ऐसे स्वभाव को देखकर बुराइयों को दबाने के लिए, कुतर्क को दबाने के लिए उस पर वे खुद आसीन हो गए। और हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि भगवान गणेश प्रथम पूजनीय देवता है। यहाँ तक कि ब्रह्मा विष्णु महेश का भी उन्हें यह वरदान प्राप्त है कि अगर हमारी भी पूजा अर्चना की जाती है तो उसका भी फल तभी मिलेगा जबकि पहले, सबसे पहले श्री गणेश जी की हम पूजा करेंगे। और अब आप ये सोचिएगा कि प्रथम पूजनीय श्री गणेश जी होने पर मूषक उनका वाहन है, चूहा उनका वाहन है, तो उसके पीछे कोई ना कोई लॉजिक, और वो भी सकारात्मक, वो भी सृष्टि के भले के लिए ही रहा है। इसलिए हमें शिक्षा लेनी चाहिए कि हम अपनी स्वयं की जो हमसे बुराइयां किसी की होती है, किसी की निंदा होती है, हम किसी से कुतर्क करते हैं, तो हम उस पर नियंत्रण करें और अपने आप से भीतर की तरफ झांक कर देखें कि कहीं हम कोई गलती तो नहीं कर रहे हैं। श्री गणेश जी महाराज आपको और हमें सबको सद्बुद्धि दे और हमारे बिगड़ते काम बनाएं, यही मेरी उनसे प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण।